हेलो एवरीवन, जो बच्चे सन 2024 में इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। और देखिए, अगर इससे पहले आपने ये वीडियो देखा भी है किसी के माध्यम से तो आप यकीन मानें कि इसमें आपको बहुत कुछ बहुत बढ़िया से सीखने के लिए मिलेगा। बस आप दो मिनट के लिए थोड़ा टाइम दीजिए, देखिए सारा चीज़ आपको बहुत बेहतर तरीके से देखने के लिए मिलेगा। यहाँ देखेंगे तो सन 2024 में ये क्वेश्चन है जिसके पैटर्न पे आपके सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो टाइम है आपका सवा तीन घंटे का टाइम मिलेगा। उसके अलावा अगर हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर इसके सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पर अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये जो सेक्शन होगा आपका, ये सेक्शन के कितने भागों में बटा होगा, ये सेक्शन आपको दो भागों में बटा होगा, ए और बी, है ना। तो इसमें से आपके कितने क्वेश्चन होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ आपको पचास करने हैं। तो इसको आपको पहले से पता है, तो आपको हम इसमें टाइम ज़ाया नहीं करेंगे, बर्बाद नहीं करेंगे, ठीक है ना। देखिए ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाने हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ से देखेंगे, पहला क्वेश्चन शुरू होता है यहाँ से। कह रहा है कि रॉकफेलर कौन था। रॉकफेलर आपको पता होगा, मिट्टी का तेल जो है ये कहानी है, और इसमें क्या हुआ है, इस कहानी में पूरी तरीके से बताया गया है कि भाई मिट्टी और हवा और पानी का क्या वैल्यू होता है। तो इसमें एक वो है, क्या कहते हैं, ताजिर है, तो रॉकफेलर के नाम से एक ताजिर है, आपको पता होगा। तो यही पूछा है कि रॉकफेलर कौन था, डॉक्टर नहीं था, किसान नहीं था, साइंसदान नहीं था, बल्कि क्या था, ताजिर था वो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ताजिर था, बी, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है कि किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग़ बहार जैसी किताब का तर्जमा किया, ठीक है ना। आपको पता है कि भाई जॉन गिलक्रिस्ट ने इसका तर्जमा किया था, इसका राइट आंसर है बी। और आपको ये भी पता होगा मीर अमन की ये बहुत ही ज़बरदस्त क्या है, दास्तान वाली किताब है। और ये किसके कहने पे, जॉन गिलक्रिस्ट के कहने पे इन्होंने क्या कहते हैं कि लिखा था। और ये कहाँ पे लिखा था, ये क्या कहते हैं कि कोलकाता में एक यूनिवर्सिटी बनाया था इन्होंने, वहीं पर जा कर के इन्होंने ये किताब लिखा था, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे लिखा है कि भाई आ, क्या कहते हैं कि प्रॉमिस के अफसाना निगार कौन है। तो प्रॉमिस के जो अफसाना निगार है आपको पता है, ये प्रॉमिस के अफसाना निगार कौन है, जिलानी बानो। और इस कहानी, इसकी कहानी भी पता होगा आपको कि इसमें उसके बच्चे अपनी मम्मी से क्या करते हैं, प्रॉमिस करते हैं कि हम आपके मौत पे आएंगे, ये कहानी आपको पता होगा। मौलाना आज़ाद के बारे में पूछा जा रहा है कि मौलाना आज़ाद कहाँ मदफून हुए हैं, तो ये याद रखिएगा ये दिल्ली में मदफून हुए हैं। मक्का बिल्कुल नहीं है, मक्का में इनका बर्थ हुआ है, पैदाइश हुआ है। कोलकाता से इसकी कोई कहानी नहीं है और लखनऊ से भी इनकी कोई कहानी नहीं है। तो इनका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये जो क्या कहते हैं मदफून है वो है दिल्ली में, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि भाई दर्ज ज़ैल में से किसकी शादी लाहौर में हुई। आपको पता होगा कि ये इसमें से पैदा का कौन लाहौर में हुआ है, तो ये देखने के लिए मिलेगा राजिंदर सिंह बेदी, इसका पूरा नाम है। तो बेदी साहब की जो शादी होती है वो कहाँ होती है, लाहौर में होती है, क्योंकि इनकी पैदाइश भी वहीं पर थी। अमीक हनफी का असल नाम क्या था, ठीक है, अमीक हनफी का असल नाम था अब्दुल अजीज़ हनफी, ठीक है, ये याद रखिएगा, अब्दुल्ला नहीं कर दीजिएगा बल्कि अब्दुल अजीज़ हनफी इनका असल नाम था। असल नाम बहुत पूछते हैं तो मैं भी क्या आपको याद रख लेना चाहिए।
सातवां क्वेश्चन में कह रहे हैं कि ये देखेंगे यहाँ पे कि हम नहीं जानते किसकी नज़्म है। हम नहीं जानते किसकी नज़्म है, योजीना मोन्ताले, याद रखिएगा योजीना मोन्ताले की ये नज़्म है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी नज़्म है जो इन्होंने क्या कहते हैं कि अपने उसमें किताब में लिखा हुआ है। आठवां क्वेश्चन है खलीलुर रहमान आज़मी ने आला तालीम कहाँ से हासिल की है? तो याद रखिएगा ज़्यादातर जो क्वेश्चन होता है ना आला तालीम के लिए उस टाइम में लोग कहाँ जाते थे, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पढ़ने जाते थे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा इन्होंने भी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ही जा करके अपना आला तालीम का मतलब होता है ऊंची जो एजुकेशन है, यानी कि बाद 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 की जो एजुकेशन है, हायर एजुकेशन है। नौवें क्वेश्चन में कह रहा है कि जो जोश आज़ादी के बाद कहाँ चले गए थे, इनका पूरा नाम है जोश मलीहाबादी। तो ये कहाँ, इंग्लैंड तो बिल्कुल गए ही नहीं, क्या कहते हैं कुछ टाइम में नहीं गए थे, ईरान भी नहीं गए थे, अफ़गानिस्तान तो इनका सफ़र ही नहीं हुआ है। तो ये जो गए थे वो गए थे पाकिस्तान। कब? जब आज़ाद हो गया था, यानी कि जब हमारा देश स्वतंत्र हो गया था तो ये कहाँ चले गए थे, पाकिस्तान चले गए थे। आगे चलेंगे, रासिख का मज़ार कहाँ, मज़ार तो पता है जी, कबर कबर होता है ना, उनको बोलते हैं मज़ार। तो इनका मज़ार कहाँ है? तो इनका मज़ार जो है लोधी कटरा, लोधी कटरा भी किताब में लिखा हुआ है, पटना सिटी लोधी कटरा में इनका मज़ार है। मज़ार बता दिया मैंने जिसकी कब्र है, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जेल में खाका कौन है? खाका पता होगा, खाका उसको कहते हैं जो तहरीरी शक्ल में किसी का ढांचा उतार दिया जाए। बागो बहार दास्तान है, तौबतुन नसूह नावल है, अफसाने फसाने अजायब भी दास्तान है। लेकिन अगर आप ये देखेंगे, ये यहाँ पे नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़बानी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की जो लिखी हुई है वही इसका राइट आंसर है। I hope कि समझ में आया होगा। आगे लिखा है कि भाई बारहवां क्वेश्चन में अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कहाँ पर हुई है? तो ये आप याद रखिएगा इलाहाबाद, अहमदाबाद नहीं कर दीजिएगा, इनका राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में इनकी पैदाइश हुई है। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो है वो ये जो है अम्मू की खादमा का नाम क्या था? अम्मू वही कहानी जिसमें कि वही तीन बेटे होते हैं उसके और वो बाहर चले जाते हैं। प्रॉमिस की कहानी में से ये कैरेक्टर लिया गया है, यानी जिसे किरदार बोलते हैं ना। तो कह रहा है कि वो जो अम्मू थी, जो अम्मा थी ना, अम्मू या अम्मा थी, वो जो माँ थी जिसकी मौत हो रही थी और सारे बेटे उसके बाहर देश में रह रहे थे, तो उसके पास एक खादिमा थी। याद करिए क्या नाम था उनका, ख्वाजा बी नाम था। ख्वाजा अमीरन ना कर दीजिएगा, ख्वाजा बी नाम था उनका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है कि भाई चौदह क्वेश्चन में कि गुबार खातिर में क्या है। गुबार खातिर आपको पता होगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बहुत ज़बरदस्त क्या है, ख़ुतूत का मजमुआ है। गुबार खातिर क्या है, एक ख़ुतूत का मजमुआ। ख़ुतूत का मतलब क्या, जो पहले के टाइम में लेटर यानी कि ख़त लिखे जाते थे, तो उन्हीं का जो है एक मजमुआ है, यानी कि भरी हुई है किताब, उससे किससे, ख़त से भरा हुआ है। आगे लिखा हुआ है कि भाई कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया, तो ये जयप्रकाश नारायण, ठीक है ना, ये बहुत बड़ा नाम है जयप्रकाश नारायण, जिनके अंदर बहुत जुनून था सारी चीज़ों को। इनकलाब, कामिल इनकलाब का मतलब होता है हमको पूरा का पूरा आज़ादी चाहिए, कामिल एकदम पूरी तरीके से हमको आज़ादी चाहिए। तो जयप्रकाश नारायण ने ही तसव्वुर, तसव्वुर का मतलब होता है सोच, ठीक है। आगे चलते हैं।
सोलहवां क्वेश्चन में कह रहा है कि बर्क़ कलीसा कैसी नज़्म है? तो ये एक तरीके से ज़रीफ़ाना नज़्म है जो किसने लिखा है? अकबर इलाहाबादी ने लिखा है। ज़रीफ़ाना का मतलब होता है मजाक उड़ाना। जिस तरीके से एक टाइम था जब हमारा जो देश इंडिया है वो किसका यूरोप का फो, मतलब फॉलो करता था। हम कैसे कुआँ से पानी पीते थे तो हम क्या मोटर लगा रहे हैं, मतलब हम डिबिया में या लालटेन में पढ़ते थे तो क्या है कि भाई रोशनी के लिए क्या है ट्यूबलाइट जला रहे हैं, तो हम ना उनका मजाक उड़ाते थे। अकबर इलाहाबादी ने इस कहानी में मतलब हम क्या कहते हैं कि अपनी बीवियों को बेगम बोल रहे हैं तो वो क्या है मिस बोल रहा है, तो मिस करके इसमें देखना कहानी बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। तो एक बर्क़ कलीसा कैसी नज़्म है, एक ज़रीफ़ाना जिसमें यूरोप का यानी कि अमेरिका का बहुत मजाक उड़ाया हुआ है कि भाई वो लोग बगैर टेबल के खाते हैं और अपने आप को बड़ा दिखाते हैं, तो ऐसा मजाक उड़ाया है। तो जो ज़रीफ़ाना नज़्म उसी को कहते हैं जिसमें हंसी हंसी मजाक उड़ाया जाता है, ठीक है। क्वारंटीन किसका अफसाना है? सत्रह नंबर पे क्वेश्चन है कि क्वारंटीन किसने लिखा है? बहुत बड़े राइटर है ये राजेंद्र सिंह बेदी, ठीक है ना। बेदी ने ये जो है अफसाना लिखा है, तो ये क्वारंटीन के नाम से लिखा है, आपको पता होगा यहाँ पे, ये बहुत अच्छी कहानी है, ठीक है। अठारह क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई खलीलुर रहमान आज़मी ने किसकी निगरानी में पीएचडी का, इनके जो उस्ताद थे प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी हैं, इन्हीं की निगरानी में, निगरानी मतलब इनके अंडर में रह करके इन्होंने क्या किया था, पीएचडी में एक मकाला लिखते हैं, मकाला यानी कि एक थीसिस होता है वो लिखते हैं। तो ये कह रहे हैं कि भाई उन्हीं के अंडर में रह करके इन्होंने काम किया था। आगे लिखा है कि जोश मलिहाबादी की पैदाइश कहाँ पर होती है, तो आपको पर देखो ये ये जो नाम याद करोगे ना जोश की, जोश की जो नाम याद करोगे जोश मलिहाबादी के नाम से याद करना, तो जोश मलिहाबादी ये रहा मलिहाबादी, तो ऐसे याद रख लोगे तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रासिख के अजदाद, अजदाद का मतलब होता है उनके माता पिता या पूरे दादा परदादा, ये लोग जो है यानी कि उसका पूरा ख़ानदान। रासिख के अजदाद कहाँ के रहने वाले थे, ठीक है ना, यानी कि उनका पूरा ख़ानदान कहाँ का रहने वाला था। तो ये पूरी तरीके से आप जानते हैं कि रासिख साहब कहीं के नहीं बल्कि दिल्ली के ही रहने वाले थे, ठीक है ना। रासिख साहब कहाँ के रहने वाले थे, दिल्ली के रहने वाले थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि सैयद सुलेमान नदवी की जाए पैदाइश कहाँ पर है। तो सैयद सुलेमान नदवी साहब की जो जाए पैदाइश है वो बिहार में ही है, लेकिन वो नालंदा की तरफ पैदा होते हैं, लेकिन यहाँ ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको। देखिए कराची में तो इनकी मौत हो गई थी, ठीक है, तो कराची में तो मौत हुई थी, लेकिन लखनऊ से कोई वास्ता नहीं है इसका। तो यहाँ देखेंगे ना पटना, तो ये बिहार में आता है, तो हम पटना पर टिक मार देंगे। वैसे तो नालंदा की तरफ इनकी पर बर्थ हुआ था, बर्थ मतलब पैदाइश, ठीक है ना। आगे लिखा हुआ बाईसवां क्वेश्चन में कि बागो बहार किस फारसी किताब का तर्जमा है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, बागो बहार में से तीन चार क्वेश्चन मिल ही जाते हैं। तो किस्सा चहार दरवेश यानी कि चार फ़कीरों की कहानी थी, उसी को इन्होंने ट्रांसलेट करके तर्जमा करके क्या बना दिया, बागो बहार बना दिया मीर अमन देहलवी ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, आगे कह रहा है कि भाई तेईसवां क्वेश्चन, शफ़ी जावेद किस सिन्फ से वाबस्ता रखते थे। शफ़ी जावेद जो है किस सिन्फ से वाबस्ता रखते थे, तो शफ़ी जावेद साहब क्या लिखते थे, अफसाना लिखते थे, ठीक है ना। शफ़ी जावेद क्या लिखते थे, अफसाना लिखते थे। इनमें से किस रिसाले का ताल्लुक मौलाना आज़ाद से नहीं है। देखिए मौलाना आज़ाद को जब आप पढ़ेंगे ना, उनका बायोग्राफी पढ़ेंगे तो उनकी रिसाला का मतलब होता है जो मैगज़ीन निकालते हैं, जो किताबें निकालते हैं, उसे बोलते हैं रिसाला। तो इन्होंने अल हिलाल भी निकाला है, अल बलाग भी निकाला है, लिसान सिद्क़ भी निकाला है, लेकिन हमदर्द नहीं निकाला है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? हमदर्द उनकी रिसाला नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगर इसमें देखेंगे हम, जयप्रकाश नारायण किस दिन जेल से फरार होने में कामयाब हो गए थे? आपको पता होगा, इनकी कहानी अगर पढ़ेंगे आप तो जयप्रकाश नारायण को जब जेल में बंद किया गया था तो ये क्या दीवार, क्या कहते हैं कि दिवाली के दिन जो है ये दीवार कूद करके भाग गए थे जेल में से, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अकबर इलाहाबादी को किन खिदमात के सिले में खान बहादुर का खिताब मिला है? ये चीज़ें बहुत पूछी जाती है। तो खान बहादुर का देखो, अकबर इलाहाबादी जो है ना, एक अंग्रेज़ों से बहुत नफरत करने वाले शायर थे, है ना। इनको इनको मज़ाहिया शायर भी कहा जाता है, लेकिन इनको जो खान बहादुर का ख़िताब मिला वो पता है किसमें? अदबी खिदमात या किताब किताब लिखने में नहीं मिला, बल्कि अदालती खिदमात, यानी कि ये अदालत मतलब क्या, इंसाफ वर, ये इंसाफ वर भी बहुत ज़्यादा थे, ठीक है ना। इसी वजह से इनको अदालती खिदमात यानी कि इंसाफ करने की बिना पर क्या मिला इनको, खान बहादुर का खिताब मिला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ में, तो कह रहे हैं कि गालिब उर्दू के अलावा किस ज़बान, फ़ारसी। गालिब ने फ़ारस, गालिब की शायरी में अगर पूछोगे ना तो भाई फ़ारसी के बहुत ज़्यादा क्या मिलते हैं, अल्फाज मिलते हैं, इसीलिए उर्दू के अलावा ये फ़ारसी में भी बहुत लिखते थे। अट्ठाईस क्वेश्चन कह रहा है कि हरूफ तहजी के कुल कितने हरूफ होते हैं, यानी कि अल्फ़ाबेटिकल जो वर्ड्स होते हैं उर्दू में वो कितने होते हैं, पच्चीस नहीं होते हैं, छब्बीस नहीं होते हैं, बल्कि कितने होते हैं, सैंतीस होते हैं, सैंतीस, थर्टी सेवन होते हैं। तो क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जोश का पूरा नाम मैंने बता दिया आपको, शब्बीर अहमद खां। जोश का पूरा नाम क्या था, शब्बीर अहमद खां इनका पूरा नाम था, ठीक है। तीस थर्टी क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है दर्ज ज़ैल में रासिख किसके शागिर्द थे, ठीक है ना। रासिख जो थे वो किसके शागिर्द थे, तो मीर तकी मीर बहुत बड़े शायर थे, मीर तकी मीर के शागिर्द थे। सैयद सलमान नदवी की वफ़ात कहाँ पे हुई, मैं पहले भी बोल चुका हूँ मैं। देखो सैयद सलमान नदवी के बारे में बहुत क्वेश्चन पूछा जाएगा, इनकी इनकी पैदाइश भी पूछा आपसे, ठीक है, जो कि नालंदा पटना में ऑप्शन आया है, लेकिन इनकी जो वफ़ात हुई है वो कहाँ हुई है, कराची में हुई है, ठीक है ना। तो इसको दोनों चीज़ को अच्छी तरीके से याद रख लीजिएगा। इंशाइया हिजरत में मुसन्निफ़ ने मगरिब को किसकी अलामत करार दिया है? आपने पढ़ा ना एक इंशाइया, क्या कहते हैं कि हिजरत के नाम से एक इंशाइया है, तो उसमें उसने क्या किया है, मगरिब को एक तरीके से अलामत, अलामत का मतलब क्या, मतलब उसी तरीके से कोई चीज़ बताना, यानी कि जैसे कहते हैं ना कि भाई आपको जो है बुखार आ रहा है ना तो ये बीमारी की अलामत है, ठीक है ना। जैसे कि आपको नींद आ रही है ना तो ये आपको सोने की अलामत है, भूख लग रही है तो ये आपको भूखे होने की अलामत है। ऐसे ही इन्होंने जो अलामत बताया था इंशाइया हिजरत में, किसको, मगरिब को ग़ुलामी की अलामत बताया था, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग़ुलामी। महकमा इत्तलाआत व नशरियात में शफ़ी जावेद किस ओहदे पर फ़ाइज़ थे? महकमे इत्तलाआत, इत्तलाआत का मतलब इन्फॉर्मेशन देना, यानी किसी तरह का, कुल मिलाकर के इसमें अगर बात कहूँ ना, अखबार, मीडिया, टीवी, इन पर ये काम करते थे। और इनका जो काम था, किस ओहदा, ओहदा मतलब इनका क्या पोस्ट था, तो पोस्ट था डायरेक्टर थे ये इसमें, ठीक है ना, डायरेक्टर थे ये मीडिया में, ठीक है। आगे लिखा हुआ है चौंतीस में कि निसाब में मौलाना आज़ाद के कितने खुतूत शामिल है, तो तीन खुतूत। अगर आप देखेंगे ना तो तीन ख़त इनका शामिल है। और निसाब का मतलब क्या होता है, सिलेबस। अगर आप अपना सिलेबस उठा के देखेंगे ना तो उसमें इनका तीन ख़त शामिल है, तीन ख़त लिखा हुआ है। जयप्रकाश नारायण का कौन सा खुतबा शामिल निसाब है? तो जयप्रकाश नारायण का जो क्या है, कामिल इनकलाब। इनकलाब कामिल मत कर दीजिएगा, ठीक है ना, ऐसे वो जानबूझ करके आपको कंफ्यूज करने के लिए उल्टा करके देते हैं, ठीक है। तो कामिल इनकलाब इनका राइट आंसर हो जाएगा। अकबर इलाहाबादी का असल नाम क्या था? ठीक है, ये देखो अकबर साहब के बारे में, जयप्रकाश के बारे में बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इनका जो राइट आंसर हो जाएगा अकबर हुसैन नाम था, सिंपल सा नाम था, अकबर हुसैन इनका नाम था। गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं, दोनों मिसरे का मतलब क्या, जैसे कि दिले नादा तुझे हुआ क्या है, एक मिसरा, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, दूसरा मिसरा, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन है कि भाई जो जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं उसको क्या कहते हैं, तो जो जिसमें जो जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं उसको क्या बोलते हैं, मतला बोलते हैं। और जिसमें शायर लास्ट में जो अपना तखल्लुस बयान करता है, लास्ट वाले शेर को मख्ता बोलते हैं। और जब मतले जब जब दो तीन मतला उसमें आ जाए, एक मतले के बाद दूसरा भी, तो उसको हुस्न मतला और ज़ेब मतला बोलते हैं, ठीक है। तो आपको कि किससे मतलब है, क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है कि भाई गज़ल का पहला शेर जिसका दोनों मिसरा हम काफिया होता है उसको मतला बोलते हैं। I hope कि समझ में आ गया होगा। अरशद मरहूम की मौत कितने साल में हो गई थी? अरशद मरहूम की मौत कितने साल में हो गई थी? चौंतीस साल में हो गई थी, ये आपकी किताब में लिखा हुआ है। मजाज़ की तालीम कहाँ तक हुई है? मजाज़ साहब ने सिर्फ और सिर्फ बीए तक की पढ़ाई की है, तो ये याद रख लीजिएगा। जानबूझ करके ये बड़ी बड़ी डिग्री थोप देते हैं ताकि आप उस पर टिक लगा दो, बट याद रहना चाहिए कि भाई सिर्फ बीए तक पढ़ाई की थी। चालीस क्वेश्चन कह रहा है कि सौदा का पूरा नाम क्या था, ठीक है, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी देखो कहाँ पर है, यहाँ पर सिर्फ मोहम्मद क्या है, रफ़ी अहमद है, मोहम्मद रफ़ी सिर्फ है, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी इनका असल नाम है। तो ये क्या है, राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी इनका असल नाम, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा असल में इनका नाम था। इंशाइया निगार का मकसद क्या होता है, जिद्दत तराज़ी। इंशाइया निगार क्या करता है, जिद्दत तराज़ी, यानी कि अंदर से बातों को निचोड़ करके बयान करने वाली बात होती है। बाग़ बहार कब लिखी गई? ऑब्वियसली बाग़ बहार लिखी गई है 1801 में, ठीक है ना। 1804 में जाकर के पब्लिश हो जाती है, उनका नज़र 1802 में उस पर नज़रसानी की जाती है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, 1801 में ये लिखी जाती है, ठीक है ना।
मीर अमन साहब लिखते हैं। शफ़ी जावेद ने किस मजमून में एमए किया है? ठीक है, ये तैंतालीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शफ़ी जावेद किसमें किया है? समाजियात में, याद रखिएगा, समाजियात यानी कि सोशोलॉजी में किया है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? समाजियात में, ठीक है, उर्दू नहीं बल्कि समाजियात। आगे लिखा है कि गुबार खातिर के खुतूत किस जेल से लिखे गए हैं? ये तो बहुत ज़्यादा, किला अहमद नगर, किला अहमद नगर जेल से लिखे गए हैं। गुबार खातिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा है और कहाँ? किला अहमद नगर के जेल से लिखा है। देखो जयप्रकाश नारायण का जो है कामिल इनकलाब के मुसन्निफ़ कौन है? फिर से पूछ लिया दोबारा से, जयप्रकाश नारायण, इनका बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रख लीजिएगा बढ़िया से, ठीक है। आगे लिखा है कि नज़्म <clears throat> बर्क़ कलीसा में शायर ने गुलशन फितरत की बहार किसको कहा है? वही है अकबर इलाहाबादी, ठीक है ना। मिस, मिस को कहा है, ठीक है। मिस, मिस यानी कि बोलते हैं ना यार, लड़कियों को मिस करके जो बुलाते हैं ना अंग्रेज लोग, उसी को इसने मजाक उड़ाया है कि मिस करके किस तरीके से बुलाते हैं। तो गुलशन फितरत की बहार यानी कि प्राकृतिक की जो गुलशन है या खूबसूरती है वो मिस को बोल रहा है इस तरीके से, यानी कि हम लोग ऐसे बोलते हैं ना कितनी खूबसूरत महबूबा है, वो मिस करके बोलते हैं, यानी कि उसका मज़ा ख़राब कर देते हैं वो लोग। खैर छोड़िए, आपका राइट आंसर हो जाएगा मिस, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा है कि भाई 47 में कह रहा है कि गालिब की वालदा का नाम क्या था? इज़्ज़त, देखो कहीं पर होगा कि इज़्ज़तुन्निसा, गालिब साहब को इज़्ज़त बहुत पसंद थी, तो याद रखिएगा इनकी वालदा, यानी वालदा क्या, मम्मी का नाम क्या था? इज़्ज़तुन्निसा। मजाज़ लखनवी की वफ़ात कब हो जाती है, ठीक है ना। तो मजाज़ लखनवी की जो वफ़ात है 1955, देखिए कहीं पर होगा, ये रहा 1955 में हो जाता है, ये याद रखिएगा आप बहुत बढ़िया से, क्योंकि मजाज़ साहब के बारे में भी बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। गम अरशद क्या है, ठीक है ना। तो गम अरशद क्या आपको पता है, ये एक तरीके से कहाँ चला गया, हाँ ये रहा, एक ये है ये आपका क़िता तारीख़। क़िता तारीख़ का मतलब क्या है? क़िता तारीख़ में ये होता है, अता काकवी ने लिखा है, ये किसने लिखा है? अता काकवी ने लिखा है। और गम अरशद, अरशद इनका बेटा होता है, जिन पर इन्होंने क्या है, इनकी तारीख़ निकालने के लिए, कहने का मतलब क्या है कि भाई एक नज़्म लिख करके उनकी तारीख़, डेट ऑफ बर्थ और तारीख़ उनकी मौत निकालते हैं ना, जिस कहानी में, जिस नज़्म में, उसको क़िता तारीख़ कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अंजुम के माने क्या? अंजुम के माने सितारे के हैं, बहुत बार पूछा गया है, ये याद रख लीजिएगा, अंजुम के माने सितारे के हैं, ठीक है। अहमद जमाल पाशा की वफ़ात कहाँ हो जाती है? इक्यानवा क्वेश्चन, इक्यावन में जो लिखा हुआ है वो देखिए, पटना। पटना बिहार के जितने भी ज़्यादातर, सॉरी, बिहार के जितने भी ज़्यादातर राइटर थे ना, वो पटना में ही उनका क्या हुआ है, देहांत हुआ है, मौत हुआ है। मंटो की वालदा का नाम पूछा जा रहा है, सरदार कहीं लिखा हुआ है, देखो सरदार बेगम, ठीक है। मंटो बहुत बड़े क्या थे, खूब बहुत बड़े राइटर यानी कि अफसाना निगार थे, और इनके क्या कहते हैं कि सरदार बेगम इनकी वालदा, वालदा मतलब क्या, मम्मी का नाम था। तिरपन, अफसाना इब्राहिम सुक्का में किस गांव का तज़किरा है? देखो ये गांव बहुत मशहूर है, धोरन, धोरन, धोरन गांव में आपको पता है ना, इब्राहिम सिक्का जो होता है, एक, एक, एक जो है गरीब बच्चा होता है, वो पानी पिलाता है, उसको मोहब्बत होती है और दोनों मर जाता है। बहुत अच्छी कहानी है ये। तो इसमें धोरन गांव की कहानी है। सुरूर के वालिद का नाम क्या था?
असगर अली। सुरूर का वालिद का नाम देखिए असगर है, अली है कहीं पे, हाँ मिर्ज़ा असगर अली। अजहर मत कर दीजिएगा, ठीक है ना, मजहर मत कर दीजिएगा, ये याद रखिएगा, वो आपको परेशान करने के लिए इस तरीके से मिला जुला शब्द देते हैं, लेकिन राइट आंसर ध्यान रखिएगा तो हो जाएगा मिर्ज़ा असगर अली, इसका राइट आंसर है। दर्ज ज़ैल में यानी कि निम्नलिखित में है ना, अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ कौन है? अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ कौन सा है? परवाज़ होगा, देखिएगा परवाज़, ठीक है ना, तो परवाज़ इसका याद रख लीजिएगा अली सरदार जाफरी का, ठीक है, परवाज़। उड़ता पंजाब आपने देखा होगा, परवाज़ मतलब उड़ना होता है, तो अली सरदार से मतलब भी पंजाबी हो जाता है, तो अली सरदार जाफरी, जहाँ पर सरदार की बात आ जाएगी वहाँ परवाज़ की बात आ जाएगी, यानी कि उड़ने वाला। चलिए छप्पन में कह रहा है मुतशायर के लफ्ज़, लफ्ज़ी माने क्या होता है भैया? नकली शायर होता है। मुतशायर का लफ्ज़ी माने क्या होता है? नकली शायर, जो कि अपने आप को बड़का शायर बन के दिखाता है, दूसरों के शेर रट रट करके सुनाता है और वो कहता है मैं ही असल शायर हूँ, तो नकली शायर मुतशायर का मतलब हो जाएगा। यगाना चंगेज़ी का असल नाम क्या है? ठीक है, सत्तावन में क्या कह रहा है? वाजिद हुसैन इसका असल नाम हो जाएगा। देखिए मिर्ज़ा वाजिद हुसैन, देखिए मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यहाँ है और यहाँ देखो आपको फंसाने के लिए मिर्ज़ा वाहिद हुसैन बोल रहा है। तो ये चीज़ें कभी भी आप जल्दबाजी में गलती मत कर देना, मुझसे और बहुत लोगों से बहुत होता है, इसको ध्यान रखिएगा। मिर्ज़ा वाजिद हुसैन है इसका राइट आंसर, ये मिर्ज़ा वाहिद बोल करके आपको फंसा रहा है। मरसिया गोई के लिए कौन सी हयत मकबूल हुई है? तो मरसिया गोई के लिए जो हयत मकबूल हुई है, हयत का मतलब होता है ना ढांचा, मतलब कि होता है ना एक फॉर्मेट में कही जाती है कोई भी नज़्म, तो इसके लिए जो होती है मरसिया जिस भी फॉर्मेट में कही जाती है ज़्यादातर मुसद्दस में कही जाती है, ठीक है। ये एक फॉर्मेट होता है कि भाई मुरब्बा का मतलब छः मिसरे, मुखम्मस मतलब पाँच मिसरे, मुसम्मन आठ मिसरे, मुसद्दस छः सात मिसरे, इस तरीके से होता है ना, तो इस सात मिसरों में कही जाती है, इसलिए इसको मुसद्दस बोलते हैं, बस याद रख लीजिएगा। तारीख़ अदब में वली दकनी किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? एक पुल की तरह दिखाई देते हैं शुमाल और जुनूब के दरमियान, है ना। देखो भाई वली दकनी एक ऐसे शायर थे जो दक्कन से लेकर के दिल्ली तक, यानी कि शुमाल तक, दक्षिण दक्कन से लेकर के दिल्ली तक इन्होंने बहुत बड़ी शायरी की मिसाल दी है, इसीलिए इनको पुल माना जाता है इस दोनों का, शुमाल और यानी कि दिल्ली और दक्कन का पुल माना जाता है। तो ये क्या कहेंगे? शुमाल और जुनूब का, जुनूब मतलब दक्षिण, शुमाल मतलब पश्चिम, ठीक है। कसीदा का वो कौन सा हिस्सा है जिससे गज़ल जैसी सिन्फ पैदा होती है? देखो भाई गज़ल का सिन्फ यानी कि गज़ल का जो ढांचा निकल के आया है ना, तो वो कसीदा का जो एक अज्ज़ाए तरकीबी है, अज्ज़ाए तरकीबी मतलब होता है उसके एलिमेंट जो होते हैं, तो अज्ज़ाए तरकीबी में से पहला होता है उसका तशबीब, गुरेज़ पहला नहीं होता है, तशबीब होता है, तो यही इसका राइट आंसर है। कसीदा के तशबीब में से गज़ल की इब्तिदा हुई है, यही इसका राइट आंसर है, ठीक है। आगे लिखा है कि भाई दर्ज ज़ैल में दक्कन का मशहूर शायर, देखो ज़ौक़ तो कहाँ का है? लखनऊ का है, ठीक है। फ़ाइज़ कहाँ का है? दिल्ली का, फ़ाइज़ दहलवी नाम है। आतिश भी दिल्ली का है। नुसरती जो है दक्कन का राइट आंसर हो जाएगा। नुसरती दक्कन का बहुत बड़ा शायर है। और दक्कन का मतलब क्या है? दक्कन का मतलब दक्षिण का इलाका जो है, ठीक है, जहाँ पर उर्दू बोली जाती थी उसको दक्कन बोलते हैं। सही जुमला है, लड़के ने, लड़का ने देखा, क्या किया? लड़का ने देखा, ये नहीं होगा, लड़का देखा नहीं होगा, लड़का से देखा नहीं होगा, लड़का ने देखा, लड़का ने देखी कभी नहीं होगा ना, देखी आकर के ख़राब हो गया, यहाँ लड़का ने देखा, राइट आंसर हो जाए। आगे बढ़ेंगे, घबराना का हासिल मसदर क्या है? हासिल मसदर का ये मतलब होता है जैसे कि खाना से खाने वाला, जाना से जाने वाला, तो घबराना से क्या हो जाएगा? घबराहट, इसका हासिल मसदर हो जाएगा, ठीक है। जैसे कड़वा से कड़वाहट, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखिएगा, इसका हासिल मसदर यही है। तशबीह के निशानदही करें। देखो भाई, तशबीह क्या होता है? तशबीह का मतलब होता है किसी की तरह आपको बताना। जैसे कि क्या कहते हैं कि आ, मेरा भाई तो क्या करता है, क्या, क्या है, आ, सलमान खान की तरह लगता है, उसी को तशबीह बोलते हैं, जैसा, है ना, वो ना उसके जैसा गाता है, वो उसके जैसा खेलता है, उसके जैसा पढ़ता है, उसी को ये जो जैसा वाली बात जब आती है ना कि तू मेरे जैसे दिखता है, तो ये जैसा वाली जब बात आती है ना, उसी को तशबीह बोलते हैं। तो यहाँ पर देखो किस तरह, इब्ने मरियम में तो कोई जैसा वाली बात नहीं, आब हयात में कोई जैसा वाली बात नहीं, शहर में एक चिराग कोई जैसा वाली बात नहीं, लेकिन ऊँट जैसा कद, कद मतलब उसका ऊँट मतलब कि डेल डोल, लंबा, तो ऊँट जैसा तुम लंबा है, तो ये क्या है? तशबीह आ गया यहाँ पे, ऊँट जैसा तुम लंबा है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। जदीद उर्दू नज़्म की रिवायतों में किस नज़्म को अव्वलियत हासिल है? यानी कि भैया जब जदीद नज़्म कही जा रही थी हाली शिबली के द्वारा, तो सबसे पहली जो नज़्म पढ़ी गई थी वो है शब क़दर। ये देखो सवाल पूछा ही जाता है हर साल, शब क़दर जो कही गई थी ये हाली साहब ने कहा था। तो जदीद नज़्म यानी कि नया नज़्म जब शुरू हो रहा था उस टाइम में सबसे पहले जो नज़्म ने शुरुआत किया वो था शब क़दर, जो हाली ने कहा था, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि यहाँ से जाओ, क्या कह रहा है? मैं जाओ क्या है? जाओ क्या है? ऑर्डर है ये, और ऑर्डर को उर्दू में क्या बोलते हैं? फ़ेल अम्र बोलते हैं, फ़ेल अम्र बोलते हैं। यहाँ से जाओ, फ़ेल माजी क्या होता है? यहाँ से गया हो जाएगा, यानी कि पास्ट हो जाएगा भूतकाल में। फ़ेल नहीं क्या हो जाएगा? मत जाओ। फ़ेल मुस्तकबिल क्या हो जाएगा? जाओगे, ठीक है ना। तो आगे चलते हैं। दिन में तारा नज़र आना, मायूस हो जाना, है ना, कहते हैं ना क्यों भाई दिख गए ना तारे आपको दिन में ही, तो क्या होना इसका? मायूस हो जाना हो जाएगा इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। सहरुल बयान क्या है? सहरुल बयान एक मसनवी है, ठीक है, बहुत अच्छी मसनवी है। आगे लिखा है कि लफ्ज़ शब की ज़िद क्या है? शब का जो ज़िद होगा ना, शब का, शब का मतलब होता है रात, तो शब का ज़िद यानी कि उल्टा क्या होता है, ठीक है।
उल्टा जो हो जाएगा शब का हो जाएगा रोज़, रोज़, शब वो रोज़ बोलते हैं ना, तो शब का उल्टा क्या हो जाएगा, रोज़ हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कैंची इसमें नकरा की कौन सी किस्म है? कैंची जो है इसमें आला है। इसमें आला का मतलब कोई चीज़ जो होती है ना, कोई शय जो होता है, कोई वस्तु जो होती है ना, उसको इसमें आला बोलते हैं। इसमें हालिया का मतलब क्या है कि कोई किसी की हालत बताए, जैसे कि उसकी बीमारी सी हालत हो गई थी, उसको इसमें हालिया बोलेंगे। इसमें फ़ाइल क्या, राम, राम घर जाता है, तो इसमें राम जो है वो इसमें फ़ाइल है। इसमें आला क्या हो जाएगा, कोई चीज़ किसी से, मतलब कोई वस्तु अगर होगा तो उसको इसमें आला बोलेंगे। तो कैंची कोई वस्तु नहीं है क्या। इसमें ज़र्फ़ क्या होता है, किसी जगह की बात होगी तो इसमें ज़र्फ़ की बात होगी, लेकिन यहाँ वस्तु की बात हो रही है तो क्या हो जाएगा, कैंची इसमें आला हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं कि बोलेगा किस तरह का फेल है। ऑब्वियसली माजी भूतकाल होता है, हाल प्रेजेंट होता है, मुज़ारे भी क्या कहते हैं प्रेजेंट की बात करता है, लेकिन मुस्तकबिल जो है फ्यूचर की बात करता है और फ्यूचर में गागी गया आता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मुस्तकबिल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा है कि ओदे हिंदी किसके खतूत का मजमुआ है? तो ओदे हिंदी किसके खतूत का मजमुआ है, गालिब का। ख़त का मतलब ढेरी सारा ख़त ख़त जमा हो जाएगा ना तो उसको खतूत खतूत बोलेंगे। मजमुआ मतलब जमा किया हुआ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग तिहत्तर में, जुल्म की ज़िद क्या होगी? ये तो बहुत आसान, जुल्म का क्या, अदल, जुल्म मतलब किसी पे ज़्यादती करना, और अदल इसका उल्टा हो जाएगा इंसाफ करना, अदालत नहीं बल्कि अदल होगा इसका राइट आंसर, इंसाफ करना अदल हो जाएगा इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं कि भाई अंधेरे घर का दिया से क्या मुराद है? अंधेरे घर का दिया मतलब औलादे को मानते हैं ना भाई, कि औलाद हमारे घर का दिया होता है, चिराग होता है, ठीक है ना। तो राइट आंसर यही हो जाएगा। पचहत्तर कह रहा है राशिद लोमड़ी की मानिंद चालाक है। अब देखो मानिंद मतलब भी तो हो जाता है जैसा ही, कि राशिद लोमड़ी के जैसा बोलो या राशिद लोमड़ी की तरह या लोमड़ी की मानिंद चालाक है। इसमें तशबीह दी गई है, इसमें किसको तशबीह, ऑब्वियसली राशिद को तशबीह दी गई है ना कि राशिद लोमड़ी की तरह चालाक है, तो राइट आंसर हो जाएगा राशिद। जैसे मैं बोलूँ कि आप जो है, आप जो है आ, क्या कहते हैं कि टीचर की तरह बोलते हो, तो आपको ना तशबीह दे रहे हैं कि आप बोलते हो टीचर की तरफ, तो आप इसमें क्या हो जाएगा, तशबीह हो जाओगे, ठीक है। गाय का मरकज़ क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली भैंस, क्या कहते हैं, भैंस नहीं होगा ना, इसका राइट आंसर हो जाएगा बैल, बैल इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं कि दर्ज ज़ैल में मकतूल क्या है? ऑब्वियसली मफूल है, इसमें मकतूल इसमें मफूल है, ठीक है। वो बाकी बता, इसमें फ़ाइल वो होता है जिसमें काम करता है, इसमें ज़ात वो होता है कि जिसमें किसी की ज़ात दिखाई जाए, यानी कि ये लड़का है वो लड़की है। इसमें सिफत जिसमें सिफत बताई जाए, काला है गोरा है नीला है पीला है। लेकिन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें मफूल, यानी कि इसमें मफूल मकतूल के वज़न पे है। तशबीह के लिए लाजिम क्या है? तशबीह के लिए लाजिम है, देखो तशबीह वही कि तुम उसकी तरह है उसके तरह है, तो तशबीह के लिए मुश्तरक मतलब मिलता जुलता, तो मिलता जुलता आवाज़ अगर होगा तो ऐसे थोड़े बोल देंगे, मिलते जुलते सिफात, यानी कि उसके जो कैरेक्टर है, व्यवहार है, मिलते जुलते होंगे ना। जैसे कि कोई अगर कहता है यार तू तो एकदम शेर की तरह बहादुर है, तो शेर की तरह आवाज़ मिलने से ज़रूरत नहीं है, शेर की तरह बहादुर होना चाहिए कि सबके सामने आ गया लड़ने के लिए, तो तब बोलेंगे, तशबीब करके बोलेंगे कि भाई तू तो एकदम शेर की तरह है। तो यहाँ पर क्या है, उसकी सिफात मिलनी चाहिए, सिफात मतलब उसके कैरेक्टर, उसके व्यवहार मिलने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है क्वारंटीन अफसाने में किस वबा का जिक्र है। देखो क्वारंटीन अफसाना राजेंद्र सिंह बेदी ने लिखा है और उसमें एक तरीके से प्लेग बीमारी होती है, उस टाइम में भी एक लड़का जो है सबकी खिदमत करता रहता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लेग। यहाँ मत आओ, मत आओ बोला ना इसने, तो फेले नहीं हो जाएगा, फेले फेले नहीं, ये राइट आंसर हो जाएगा। फ़ेल अम्र क्या हो जाएगा, यहाँ आओ। फ़ेल माजी क्या हो जाएगा, यहाँ आया। और फ़ेल हाल क्या हो जाएगा, यहाँ आता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि भाई फ़ेल यहाँ मत आओ क्या है, मत आओ मना कर रहा है तो नहीं होगा, फ़ेल नहीं होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम अलग से बना देंगे और पढ़ा देंगे जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं। मुहावरा अपना उल्लू सीधा करना, अपना मतलब निकालना, ठीक है ना, अपना मतलब निकालना। इसमें तादाद एक से ज़्यादा होगा, अगर एक से ज़्यादा इसम होगा, इसमें मतलब नाउन होगा तो क्या जमा ही कहलाएगा ना। जैसे इसमें कौन है, एक तरीके से मैं अगर बोलूँ तो इसमें नाम है, जैसे राम बोलूँ, ढेरी सारा राम की बात हो जाएगा तो जमा हो जाएगा, जमा मतलब क्या, प्लूरल हो जाएगा, प्लूरल मतलब बहुवचन की बात होती है। जमुल जमा की मिसाल, देखो एक चीज़ होता है, जमुल जमा की बात किया है ना इसने, देखो एक होता है जमा, एक होता है जमुल जमा, ठीक है। एक देखो इसने बोला है ये जो जवाहिरात है ना, ये जो इस राइट आंसर यही होगा जवाहिरात। अब ये था क्या असल में, ये जो जौहर है, ठीक है, ये जौहर क्या है, ये वाहिद हो जाएगा। उसके बाद हम लिखेंगे जवाहिर, जवाहिर क्या हो जाएगा, इसका जमा हो जाएगा। अब ये लिखेगा कि जवाहिरात, अब ये जमोल जमा हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं बोलूँ ख़बर, वाहिद है कोई एक ख़बर, अखबार, ठीक है, अखबार जमा है। और अगर मैं बोलूँ अखबारात, तो ये जमउल जमा है, यानी कि जमा से भी बड़ा, जमा का भी बाप, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ, बहुत टाइम हो रहा है। कह रहा है कि ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है। ऑब्वियसली ज़हीन होना यानी कि इंटेलिजेंट होना क्या है, सिफत है ये, सिफत कि भाई वो तो बहुत ज़हीन है, वो तो बहुत काला है, वो तो बहुत गोरा है, ये सब क्या है, ये सब सिफत है, ठीक है ना। आगे लिखा है कि मैं पटना जाऊँगा। देखो भाई माजी क्या होता है, यानी कि पास्ट में जब बात होती है। मुस्तकबिल क्या होता है, जब फ्यूचर में बात होती है। तो ये गा किस में बात हो रही है, जाऊंगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मुस्तकबिल। दर्ज ज़ैल में माजी शक्किया, शक का मतलब क्या है, जब तुमको ये ना पता हो कि भैया ये होगा या नहीं होगा। जैसे अहमद आया होगा, शक हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आया होगा, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। माजी शक्किया का मतलब जब उसमें शक हो आपको। जैसे देखिए आगे लिखा है महमूद जाता था, कोई शक नहीं है। अहमद आया था, शक नहीं है। अहमद आ चुका है, कोई शक नहीं है। लेकिन अहमद आया होगा, शक है, तो माजी शक्किया उसी को बोलेंगे जिसमें शक पैदा हो।
आगे लिखा हुआ है दर्ज ज़ैल में कौन मुज़क्कर है, तो मुज़क्कर महफिल जमी है, नहीं होता है। सरकार, सरकार अच्छी है, ये भी मुज़क्कर नहीं है। मुखालफत भी क्या कहते हैं कि तुम मेरी मुखालफत कर रहे हो, ये भी नहीं है। तो इनमें से क्या हो जाए, इनमें से कोई नहीं है भैया मुज़क्कर, ठीक है। आगे चलेंगे, खाना खाओ फ़ेल अम्र है, क्योंकि ऑर्डर दे रहा है, जब ऑर्डर देगा तो फ़ेल अम्र हो जाएगा। खाना मत खाओ फ़ेल नहीं हो जाएगा। फ़ेल मुज़ारे क्या हो जाएगा, खाना खाता है। फ़ेल हाल क्या हो जाएगा, खाना खाता है या खा रहा है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, इसमें फ़ाइल की मिसाल है देखने वाला, ठीक है, देखने वाला यानी कि इसमें फ़ाइल कौन होता है भाई, जो काम करता है ना, तो देखने वाला ही तो यहाँ पे काम कर रहा है, देखने वाला, काम करने वाला, खाने वाला, ये सब इसमें फ़ाइल है। इसमें फ़ाइल का मतलब क्या, सब्जेक्ट है यहाँ पे। आगे लिखा हुआ है नब्बे मंदरजा ज़ैल में इसमें नकरा यानी कि इसमें आम कौन है, वही एक होता है ना भाई स्पेशल नाउन, एक होता है जनरल नाउन, ठीक है ना। तो देखो गंगा तो सबको पता है स्पेशल है, तो ये नहीं होगा। इसने क्या बोला, इसमें नकरा यानी इसमें आम कौन है, यानी कि जनरल, जनरल नाउन कौन है। जमुना भी स्पेशल हो जाएगा, झीलम भी स्पेशल हो जाएगा, लेकिन नदी कौन सी नदी, कोई भी नदी हो सकती है, तो ये इसमें नकरा भी है और इसमें आम भी है, ध्यान रखिएगा ये। आगे लिखा है कि ख़बर की जमा क्या होगी, ऑब्वियसली ख़बर की जमा अखबार होगी। अगर ये कहता जमउल जमा तो क्या हो जाता, अखबारात हो जाता, ठीक है। पढ़ाएंगे उसको, अगर आप कहोगे ना तो मैं उस तरह के ज़्यादा वीडियो बना के समझ, तुम ज़रूर पास करोगे, परोगे, ये देखो क्या आ गया, तुम ज़रूर पास करोगे, गा गे गया आ गया, मुस्तकबिल की बात हो गई यानी कि फ्यूचर की, तो मुस्तकबिल हो जाएगा इसका राइट आंसर। मैं आया था कौन सेगा है, देखो भाई मैं आया था, मैं आया था, ये जो एक्चुअल में पहले तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वाहिद मुतकल्लिम हो जाएगा। अगर मैं ये कहता कि हम आए थे जमा मुतकल्लिम हो जाता, और अगर ये कहता वो आया था तो वाहिद हाजिर हो जाता, और ये कहते कि अगर वो आए थे तो वाहिद हाजिर हो जाता। कहने का मतलब है कि जब तुम प्रेजेंट में बात करते हो और तुम अकेले बात कर रहे हो, जैसे आई बात करता मैं आया था, तो ये क्या है, वाहिद, और मुतकल्लिम बात करने वाला। जो तुम्हारे सामने बात करेगा ना वो मुतकल्लिम होगा, और अकेला है तो वाहिद होगा, और जमा बहुत सारे हैं तो जमा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वाहिद मुतकल्लिम। चलिए ये सब पढ़ा दूंगा मैं अगर आप कहोगे तो। दरअसल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, मुज़क्कर जो है इसमें कौन सा हो जाएगा, अगर तुम देखोगे नेमत अच्छी दौलत है, अजान हो रही है, नमाज अदा की जा रही है, हज अदा करना, मुझे लगता है कि यहाँ पर वो मुज़क्कर है, ठीक है ना। किस फ़ेल में हाल और मुस्तकबिल दोनों होते हैं, तो फ़ेल मुज़ारे में हाल और मुस्तकबिल दोनों होते हैं। हाल का मतलब क्या, प्रेजेंट, और मुस्तकबिल का मतलब क्या, फ्यूचर। तो मुज़ारे फ़ेल में हाल और मुस्तकबिल दोनों ही होते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, छियानवे में कहता है कि अहमद पढ़ रहा है, अहमद पढ़ रहा है, इसमें अहमद क्या, ऑब्वियसली फ़ाइल है, क्योंकि वही तो काम कर रहा है ना, कुछ भी हो रहा है, जो काम करता है उसी को तो सब्जेक्ट या फाइल कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
रूह की सिफत क्या होगी? सिफत मतलब कि वो उसकी खासियत बताए। ऑब्वियसली रूह की सिफत रूहानियत हो जाएगी, इसमें कौन सी बड़ी बात है, रूहानियत, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ होगा यहाँ पे, कर रहा हूँ लिख देता हूँ मैं, हूँ कैसे लिखेंगे, ऐसे हूँ, ये वाला ऑप्शन है, ठीक है ना, कर रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं। अकरम खेल रहा है, कौन सा सीगा है? तो अकरम अकेला लड़का है और अकरम क्या है, क्या कहते हैं कि अकरम जो है खेल रहा है, तो ये सामने कोई लड़का है उसी को बोल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, क्या कहते हैं कि अगर ये कहता कि मैं खेलता हूँ तो आ, क्या कहते हैं कि ये होता, लेकिन नहीं बोल रहा है ऐसा, जमा वो खेलता है, वो हाजिर भी नहीं है, वाहिद गायब है, अकरम अकेला है और खेल रहा है, यानी कि अकरम खेल रहा है उसके बारे में बोल रहा है, ना कि वो सामने में मौजूद है। और लास्ट क्वेश्चन है, दर्ज ज़ैल में मुअन्नस कौन है? तो मुअन्नस देखो बढ़िया से देख लो, ये दही लगती तो मुअन्नस है लेकिन नहीं है, दही खट्टी नहीं खट्टा है, मोती उजली, उजली नहीं उजला है, हाथी मोट मोटी नहीं मोटा है, लेकिन कुर्सी, मुअन्नस का मतलब पहले तो क्या, मुअन्नस का मतलब फीमेल, ठीक है ना, फीमेल कौन है? तो इसमें कुर्सी जो है, कुर्सी फीमेल है, कुर्सी, बाकी कोई नहीं है इसमें फीमेल। I hope कि समझ में आया होगा। किसी तरह कोई क्वेरीज हो, कोई क्वेश्चन हो, या आपको लगता है कि सर इस पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ अपलोड करें, तो मेरी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, ताकि मुझे लगे कि लोग देख रहे हैं, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी वीडियोज़ आपके लिए बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you so much.